स्वामी जी आज क्यूंकि गठिया को जड़ से खत्म करना है लेकिन ज्यादा फोकस घुटनों पर रहेगा क्यूंकि देश में 15 करोड से ज्यादा घुटनों के मरीज है स्वामी जी इसकी वज़ा क्या है सबसे पहले तो ये समझाईए कि घुटनों का दरद दरसल होता क्यूं है लोगों के घुटने जवाब क्यूं दे रहे हैं साथ ही ये भी बताईए कि घुटनों को मजबूत करने के लिए कौन-कौन से योगा भ्यास है इसका एक सेशन करवा एसे एसे थोड़ी देर रुको रुको ना सीखो ये तो पनिश्मेंट है सब्सक्राइब निचे लचार पचार ऐसे नहीं जाना तो ऐसे नहीं हो ना और फिर जो सुरू से दंड बैठा के लगाते रहेंगे तंड लगाने से पुछ दंड अचे रहेंगे और बैठक लगान लगाने से बैठोगे नहीं ठाण में सबसेर तो अचार आए नहीं। Prem ए छयों के सुरूं के लिए सक्षाव छी सिंट पह्यां देला टाज में उ replied चुछ भी में लगाने सब्सक्राण के लिए का ख्ला हुटीं ये अअज दिद लुटन क्या लेगों लिग्अस इनर्वर् कंदा गुटों के दर्द का मुखकारण का यहां सूजन का आना इंफ्लीमेशन का बढदना गुटने के दर्द का मुखकारण यहां बलड सर्क्ठीलेशन की कमित हो कि देखों हुपगो 20 ओक खीचने छोड रहे फिर ऐसे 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 दोनों तरफ से ऐसे ऐसे फिर जह है ऐसे गुटने को बैठ करके या खड़े हो करके आप कुर्ची पर बैठ करके भी अब जैसे कुर्ची पर बैठ जाते हैं कुर्ची पर बैठ के या से सीधे बैठ करके ऐसे ऐसे करें गुटने को ऐसे चलाना चाहिए लोग को ऐसे भी निख राते हैं, चलो बैठो दकर के चला लो आ ऐसे ही कर लो ऐस ऐसे ही यह तो हमारी तो टीक ठाक हैं तो इसलिए ठीक कर रहें फिर ऐसे ऐसे भी घुमा सकते हैं, तो कड़ करके हम महाँ तो गुटने में लैस फिजिकल एक्टिविटी लैस ओक्सिजन सप्लाई अच्छा में जी इन्फिलिमेशन और कुष्ण जिनको गुटने में नमस्कार कर सकते हैं और बिल्कुल नहीं करना चाहिए उनको और प्रोटीन के डेप्शन से लंबे सिमता करेती उसी काटेलेज घि आज अब यह बता रहे हैं फिर यह करना देखा है बैठ करके गुटने को ऐसे करना अब कितना अच्छा है यह जादा खटी चीजे खाने से माताई बहनों को खटी तीखी अभी कच्छा आम आने वाला है कुछ तो कच्छा आम ही खा जाती है और चटनिया बहुत खाती है और फिर खुदी जी चटनी बन जाती है हम खाना नहीं खाते खाना हमको खाता है हम नमक नहीं खाते नकम नमक हमको खाता हम मीठा नहीं खाते हमको मीठा खा रहा है शुगर हो गई बीपी हो गया हम नमक मीठा कहा खा रहे हम खटाई कहा खा रहे भात भल भात खटाई में पड़ गई खटाई हो गई बात खटाई में पड़ गई तो मैंने माताईं बहनें के घुटने जल्दी खराब होते हैं क्योंकि खटी चीजें ज्यादा खाती हैं इससे inflammation होता है उससे अंदर काटेले जल्दी घिसता है प्रोटीन कम लेती है लेडीज प्रोटीन कम खाती है तो प्रोटीन की मात्रा दूद दही आप जेको घुटने में दर्द होने के बाद दही चांच नीमू अचांच टमाटर नीमू तक भी बता हो नीमू अच्छा है ल रहेंगे और यह बैठ करके देखो ऐसे ऐसे तो फिर घुटने में दर्द नहीं रहेगा तो इंफिल्मेशन नहीं बढ़ना चाहिए आरे सी आर्पी एन्ये एविन एचल भी 27 यह जितनी भी पेन मारकर्स हैं यह घुटने को डामेज करते प्रोटीन के लिए पहले से प्रोटन मेडिकल साइंस में पेन के लाज टीराइट बायलोजिकल जैसे बता रहे थे बायलोजिकल लेने पढ़ रहे थे क्या नाम है दया जी अब उनके ओपर दया आ रही थी मुझको दया के ऊपर बायलोजिकल को अंदर से पुरे शरीर के लिए बहुत बड़ा डिजास जोड़ों का दर्द उनको ना सता है उजा बड़ा एज अपरोपी पुछा है यह वाला चलो अब तो तुम काफी ठीक हो गए यह जवानों को सो बार करना है कितनी बार सो बार वान तू ट्री पोर फाइट नाइन टैन एलावन टैन ऐसे यह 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 है एसे सो बार एंप धीरे-दीरे करना तू अशे ह comprar इमा शान मचादिया अपने तो जो बार जवानी में ऐसे करें गे सूर ही करेंगे जवानों को सूरे नमस्कार करना चाहिए उमें कपिल शर्मा के शो में गया तो तो ऐसे सूरे नमस्कार कर रहा है मैंने का यह सूरे नमस्कार को सूरियों को सिल्यूट मारना नहीं है तो सुरे नमस्कार जो है, ये बारा भ्यास के साथ करो, धूप में बैठो, तो जबानों कुछ सुरे नमस्कार करना चाहिए, दोड़ना चाहिए, उल्टा सीधा, बैग एंड फ्रंट वाकिंग ही नहीं, रनिंग करनी चाहिए, और जब ये घुट्रे का दर्द ज्यादा ये तो करते ही है, और जो इतना भी न कर पाए, अच्छा बच्पन से बजराशन में बैठो, घुटने ठीक रहेंगे, बाद में तो बैठी नहीं सकते, हम सो साल तक बैठते मिलेंगे आपको, सो नहीं, देड़ सो, कितना? देड़ सो, बहुत सी, कि में देखते हो, पच्प बच्पन से वजराशन करते हो, मंडू का अशन करते हो, घुटने का दर्द नहीं होगा, तो ज्यादा दर्द बढ़ जाता है, तो देखो, श्रिंगी लगाते है, लीच लगाते है, ठीक हो के बैठी है, हमारी बहन, लीच वाली तो बहुती आनंद कर रही है, इसको गुटने ठीक कर लिए, लो, छोटी उमर में घुटने गडबड हो गए थे, अरे मैं तो छोटी मान रहा था, अजा 53 की है, मैं तो 23 की समझ लिया था, माफ करना, तो ये योग करके यंग हो गई है, हाँ सच में आप, अभी ऐसे ही लग रहा है कि अभी कॉलेज से निकली न है, तो अच्छा से आपको उम्ड का पता नहीं है, तो जाए फिर भी गुटने गडबड, एक तो ये बच्चे जो ना, जंक फूड, कोल ड्रिंक, और सॉफ ड्रिंक, ये जो खाना पीना गडबड हो गया, ना, नूटिशियस फूड ना खा करके, जो आड कबाड खारते है जंग फूड खाते हैं, उससे गुट्णों में जंग लग जाता है, इसलिए मैं सभी योव से कहूंगा, दो दही, चाच, अच्छी चीजे खाया प्या करो, फिर बाद में तो हम ये पोटली मसाज में, देखो ये भांग है, धतूरा है, उसमें ये अमर बेल है, फिर एरें कि पोटली मना करके फिर उससे मसाज करते हैं, तो पीडानिल तेल तो है, इसो है, पीडानिल स्प्रे भी है, तो घुटने तो अब किसी के भी खराब नहीं होगे, आज का कारिक्रम जो देख लेंगे, बिलकुल सौमी जी, उनके घुटने सो साल तक अछे रहने वाले हैं, म भी कैसे ठीक कर सकते हैं, उसके वी उपाएं बता ही रहें आप